Praise the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए एक और दिन परमेश्वर ने हमें दिया है ताकि हम उसका गुणानुवाद करें, उसकी तारीफ करें, उसकी बढ़ाई करें। Praise the Lord. एक नया संदेश लेकर मैं आज आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey, और आज का जो संदेश है वो मनुष्य की एक स्वाभाविक क्रिया है, एक ऐसा कार्य है जो मनुष्य करता है, और बाइबल उसके विषय में क्या कहती है, संसार क्या कहता है, समाज क्या कहता है, ये सारी बातें आज हम जानेंगे। तो ध्यान से सुनिएगा पूरा वचन और इसे शेयर भी कीजिए ताकि जो लोग इस प्रवृत्ति के हैं, जैसे मैं बता दूं आपको कि आज का जो शीर्षक है कि जब आपको कोई गाली देता है तो आप क्या करते हैं, तो इस विषय पर आज बातचीत करेंगे। बाइबल इस विषय में क्या कहती है, क्योंकि गाली एक ऐसा शब्द है जो मुंह पर भी नहीं लाना चाहिए और इसके अंदर की जो बातें हैं, जो गालियां होती हैं, उन्हें भी हमें मुंह पर लाने की ज़रूरत नहीं है। ना इसका ऐसा कोई इनाम हमको मिलेगा कि हम गाली दे तो हमको कुछ मिल जाएगा। तो बने रहिएगा मेरे साथ, बहुत महत्वपूर्ण शिक्षा है ये, और ज़रूर सुनिएगा। और परसों जो मैंने मैसेज किया था अपने जो मेरा जो बाइबल, हमारा जो बाइबल स्कूल है, word of truth Bible school, उसमें एक सब्जेक्ट है, मेरी एक बुक है बाइबल के सिद्धांत, उसके विषय में मैंने कहा था कि अगर आपको बुक चाहिए तो मुझे ज़रूर बोले बताइएगा। तो बहुत से लोगों ने वो बुक मुझसे मांगी है, तो थोड़ा समय लगेगा। तो अगर आपको भी वो बुक चाहिए तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए या मुझे व्हाट्सएप कीजिए ताकि आपको भी वो बुक पोस्ट की जा सके। Praise the Lord. तो ठंड बहुत है दिल्ली में और कोहरा बहुत ज़बरदस्त है। अभी सवा सात बजे मैंने एक छोटा सा वीडियो बनाया, पहले वो वीडियो देख लीजिए, उसके बाद मैं आपको आज के वचन में लेकर चलूँगा। Praise the Lord.
तो ये हाल है दिल्ली का, बहुत सर्दी है और कोहरा बहुत ज़बरदस्त है। सवा सात बजे की ये वीडियो है, उस समय बहुत ज़्यादा कोहरा था, अभी भी है और सूरज अभी तक नहीं निकला है। तो दुआ कीजिए दिल्ली के लिए, प्रार्थना कीजिए कि सर्दी जो है वो प्रभु कम कर दे। हालेलुया। तो आज का जो ट्रू पल्स में जो सवाल है वो है कि यीशु मसीह की वंशावली में, यीशु मसीह की वंशावली में एक वैश्या का नाम आया है, वो कौन है? उस वैश्या का नाम क्या है और वो कौन सी जगह लिखा है, उसका हवाला आप बताइए। अगर आप जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए और लिंक को क्लिक कीजिए और जान लीजिए कि वो कौन है, वो कौन सी वैश्या है जिसका नाम बाइबल में आया है, वंशावली में आया है प्रभु यीशु मसीह की। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए। जिद है सच को फैलाने की, वचन को फैलाने की, तो इस जिद में मेरे साथ शामिल हो जाइए। तो आइए एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को मैं शुरू करूंगा। परम पवित्र परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद देता हूँ प्रभु जी आज की सुबह दिखाने के लिए। रात भर मीठी नींद दी, आज का दिन दिखाया, इसके लिए तेरा धन्यवाद देते हैं प्रभु। विनती करता हूँ प्रभु जी आज के इस वचन को शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जो भी गूढ़ भेद की बातें इस वचन में छिपी हैं वो हम पे प्रकट करना प्रभु जी, ताकि प्रभु जी उन बातों को हम जानें और प्रभु जी अपने जीवन को उसी के अनुसार गुजारने वाले बन सकें। और जितने लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग बीमारी को, चिंता को, परेशानी को अपने सामर्थ्य नाम के द्वारा दूर कर दे प्रभु जी। हर एक घर से तफरके, लड़ाई झगड़े, मनमुटाव, कर्जे, बांझपन, नशा, बेरोजगारी दूर कर दे, असाध्य रोग दूर कर प्रभु, ताकि तेरे बच्चे गवाही दे सकें कि यीशु मसीह ने हमारे जीवन में बड़ा काम किया है। प्रभु यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। Praise the Lord. तो आइए इस अद्भुत संदेश को हम शुरू करेंगे। गाली जो है वो बहुत सारे मनुष्यों का एक तकिया कलाम होता है। तकिया कलाम उसे कहते हैं कि एक ही शब्द को हर बार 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 यूज़ करना, उसे कहते हैं तकिया कलाम। तो बहुत सी गालियाँ ऐसी हैं जो मनुष्य अपना तकिया कलाम बना लेता है। छोटी छोटी बातों में गालियाँ देना, इस स्कूटी स्टार्ट नहीं हो रही तब गाली दे देना, और बस टाइम से नहीं आ रही, कोई रिक्शा नहीं मिल रहा, कैब नहीं आ रही है टाइम से, या गाड़ी में कोई ख़राबी आ गई है, या कोई भी बात हो गई ऐसी, तो मुंह से गाली तुरंत निकलती है। ये गाली जो है ये हमारे पुराने मनुष्यत्व को दर्शाती है। जब हम प्रभु में आ जाते हैं तब इस गाली को हमें छोड़ना पड़ेगा। इसी विषय पर मैं आपको आ, आ, आगे चलकर बताने वाला हूँ कि ये जो गाली देना ये हमारा पुराना मनुष्यत्व है, और ये उस, ये उस समय की बात है जब हम अपनी ज़िंदगी को बिंदास जीते थे, हम अपनी इच्छा से जीते थे, अपनी अभिलाषाओं को पूरा करते थे और जैसा चाहते थे हम वैसा जीते थे। लोगों के साथ घूमना फिरना और बदतमीजियाँ करना, छेड़खानियाँ करना, व्यर्थ का जीवन जीना, ऐसी एक जो टीम होती है युवाओं की या मर्दों की, उनमें क्या होता है, ये अमूमन देखा गया है कि ऐसी प्रवृत्ति के लोग होते हैं जो गालियाँ के बिना रह नहीं सकते। छोटी-छोटी बातों में गालियाँ देते हैं, चाहे वो प्लेइंग कार्ड खेल रहे हों, चाहे वो कैरम खेल रहे हों, चाहे वो क्रिकेट खेल रहे हों, चाहे वो कहीं घूम रहे हों, चाहे वो दस बारह लोग बैठकर बातें कर रहे हों, वहाँ पर थोड़ी देर खड़े हो जाइए और थोड़ी देर में देखिए किसी ना किसी के मुँह से गाली ज़रूर निकलेगी। ये प्रवृत्ति है मनुष्य की और ये शैतान का काम है। गाली जो है वो शैतान का काम है। गाली का अर्थ है बुरी, बुरी भावना से निकाले गए शब्द। तो वो शब्द जो हैं हमें नहीं बोलने हैं। तो हम देखते हैं कि जो, जो लोग गालियां देते हैं, जब उनको गाली दी जाती है तो वो क्रोध से भर जाते हैं। तो ये होता है आदान प्रदान गालियों का। लेकिन हमें इन बातों से परहेज करना है, इन बातों से अलग रहना है। मैं अब आपको बताने चाह, बताने जा रहा हूँ बाइबल इस विषय में क्या बताती है। मैं सबसे पहले आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि यदि, मैं जानता हूँ कि आप लोग गाली नहीं देते, यदि कोई सी भी बात, ऐसी छोटी सी बात भी आपके माइंड में आती है, छोटी छोटी बातों में, मैंने कई पास्टर्स को भी ब्रदर इन लॉ वाली गाली देते हुए सुना है, बहुत से बहुत से लोगों को, तो वो गलत है। तो वचन क्या कहता है इस बारे में, आइए हम सबसे पहले देखेंगे। ये एक आज्ञा है जो मैं आज आपको पढ़ पढ़कर सुना रहा हूँ। हम देखेंगे कुलुस्सियों, कुलुस्सियों तीन अध्याय, ये है संत पौलुस की पत्री है, कुलुस्सियों तीन अध्याय और उसके पांच पद से जब मैं पढ़ूंगा तो देखिए यहाँ पर लिखा क्या है। यह लिखा है, इसलिए अपने उन अंगों को मार डालो जो पृथ्वी पर हैं, अर्थात व्यभिचार, अशुद्धता, दुष्कामना, बुरी लालसा और लोभ, जो मूर्ति पूजा के बराबर है। छह आयत में लिखा है, इन्हीं के कारण परमेश्वर का प्रकोप आज्ञा न मानने वालों पर पड़ता है। सात आयत में लिखा है, और तुम भी जब इन बुराइयों में जीवन बिताते थे तो इन्हीं के अनुसार चलते थे। ये पुराने जीवन की बात हो रही है, पुराने मनुष्यत्व की बात हो रही है। अब आठ आयत में देखिए क्या कहते हैं संत पौलुस, पर अब तुम भी इन सब को अर्थात क्रोध, रोष, बैरभाव, निंदा और मुंह से गालियां बकना, ये सब बातें छोड़ दो।
ये एक आज्ञा है, बाइबल की आज्ञा है, ये गाली बकना छोड़ दो। अगर नहीं छोड़ेंगे तो परमेश्वर का प्रकोप हम पर पड़ेगा। आगे चलकर मैं इसका दंड बताऊंगा कि गाली देने वालों को बाइबल क्या दंड देती है, परमेश्वर क्या दंड देता है, बाइबल क्या बताती है उस बारे में, गाली देने वालों को क्या दंड मिलेगा, बाइबल क्या बताती है। तो सुनिए, यहाँ पर मैं बताता हूँ, आठ आयत को दोबारा से पढ़ रहा हूँ। यहाँ लिखा है, पर अब तुम भी इन सब को अर्थात क्रोध, रोष, बैरभाव, निंदा और मुंह से गालियाँ बकना, ये सब बातें छोड़ दो। और लिखा है नौ आयत में, एक दूसरे से झूठ मत बोलो, क्योंकि तुमने पुराने मनुष्यत्व को उसके कामों समेत उतार डाला है और नए मनुष्यत्व को पहन लिया है, जो अपने सृजनहार के स्वरूप के अनुसार ज्ञान प्राप्त करने के लिए नया बनता जाता है, नया बनता जाता है। तो जब पुराना मनुष्यत्व हमने उतार दिया, हमने बपतिस्मा ले लिया, तो फिर भी हमारे मुंह से गालियाँ क्यों निकलती हैं? क्यों हम एक ही बात को बार बार बोलते हैं, यानी कि तकिया कलाम बना लेते हैं गालियों को। इतनी गंदगी लगती है, सुनने वाले भी अपने कानों पर हाथ रख लेते हैं। इतनी बेशर्मी से लोग भीड़ के बीच में भी गालियाँ देते हैं, चाहे वहाँ पर स्त्रियाँ हों, चाहे वहाँ पर बच्चे हों। मैं बताना चाहता हूँ कि अगर घर में जो लोग गालियाँ देते हैं वो सतर्क रहें, क्योंकि बच्चे गालियाँ देना सीखते हैं। फिर आपके जो बच्चे हैं वो गालियाँ देना सीखेंगे, फिर आप उन्हें रोक नहीं सकते। तो यहाँ पर एक आज्ञा दी गई है कि मुंह से गालियाँ बकना छोड़ दो, क्योंकि तुमने पुराने मनुष्यत्व को उसके कामों समेत उतार डाला है। तो ये पुराना मनुष्यत्व है गालियाँ देना। अब नया मनुष्यत्व क्या है, आइए देखेंगे। नया मनुष्यत्व हम देखते हैं जब पहला पतरस तीन अध्याय और उसके नौ पद में, पहला पतरस तीन अध्याय नौ पद में मैं पढ़ेंगे, देखेंगे क्या लिखा है। यहाँ लिखा है, बुराई के बदले बुराई मत करो और ना गाली के बदले गाली दो। साफ रीति से आज्ञा है ये। लिखा है, बुराई के बदले बुराई मत करो और ना गाली के बदले गाली दो, पर इसके विपरीत आशीष दो, क्योंकि तुम आशीष के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो। कोई गाली भी दे रहा है तो क्या आशीष दो उसको, गॉड ब्लेस you, प्रभु तुझे क्षमा करे, प्रभु तुझे आशीष दे, ये आशीष दे उनको। यहाँ साफ रीति से पतरस ने लिखा है तीन अध्याय के नौ पद में, पहला पतरस तीन अध्याय नौ पद में वो कहते हैं कि बुराई के बदले बुराई मत करो और, और ना गाली के बदले गाली दो, पर इसके विपरीत आशीष ही दो, क्योंकि तुम आशीष के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो। हम आशीष के वारिस हैं, तो हम अगर कोई हमें गाली दे रहा है तो हम क्यों उसको पलट के गाली दें? हाँ, ये मानता हूँ कि अगर कोई गाली देता है तो हम इरिटेट होते हैं, हमें गुस्सा आता है, हमें परेशानी होती है कि ऐसा क्यों। लेकिन हमें एक आत्मिक फल दिया गया जिसे कहते हैं संयम। हमें उस समय अपने ज्ञानेंद्रियों पर संयम रखकर अपने क्रोध को शांत करना होगा और उसे कहना होगा गॉड ब्लेस you, परमेश्वर आपको आशीष दे। ऐसे करके बात को ख़त्म कर देना। अगर आप गाली देंगे फिर वो एक और गाली देगा, फिर आप भी गाली देंगे, बात बढ़ते बढ़ते हाथापाई पर हो जा-, उतर आएगी और फिर हाथापाई से बहुत ज़्यादा जब बात बढ़ जाती है तो बहुत सी जगह मर्डर भी हो जाते हैं। तो इन बातों से हमको बचना है, क्योंकि अब हमने नए मनुष्यत्व को क्या कर लिया है, पहन लिया है। हमने प्रभु यीशु मसीह को पहन लिया है। तो अगर हम प्रभु यीशु मसीह को पहन लेंगे, गलातियों तीन अध्याय के सत्ताईस पद के अनुसार कि तुम में से जितनों ने मसीह में बपतिस्मा लिया उन्होंने मसीह को पहन लिया है। तो जब हमने मसीह को पहन लिया है, हमने मसीह को पहन लिया, तो फिर हम मनुष्यों को भी तो मसीह दिखना चाहिए। शैतान को मसीह दिखता है, परमेश्वर को मसीह दिखता है, तो मनुष्यों को भी देखे हमारी जुबान से, हमारे व्यवहार से, हमारे चाल चलन से। अगर हम मुंह से गाली दे रहे हैं, मसीह को पहनकर हम गाली दे रहे हैं, कितनी गलत बात है। बपतिस्मा लेने के बाद हम गाली दे रहे हैं, कितनी गलत बात है। मसीह को पहन लिया है और हम गाली दे रहे हैं, तो क्या दर्शा रहे हैं लोगों को कि मसीह गाली दे रहा है? नहीं, यीशु मसीह ने कभी भी किसी को गाली नहीं दी। आइए देखेंगे पहला पतरस दो अध्याय और उसका तेईस पद। यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, प्रभु यीशु मसीह के बारे में है, वह गाली सुनकर गाली नहीं देता था। गाली सुनी है यीशु मसीह ने, इसका मतलब तो जब यीशु मसीह गाली सुन सकते हैं और उसके बदले में कोई रिप्लाई नहीं कर रहे हैं वो, तो हम कौन हैं जो गाली सुनकर उसके बदले में बड़ी सी गाली दूसरों को दे दे। यीशु मसीह के पद चिन्ह पर हमको चलना है। देखिए अगर बीस आयत से हम इसको पढ़ें, पहला पतरस दो अध्याय बीस पद से, तो यहाँ पर यीशु मसीह का स्वभाव बताया गया है। लिखा, क्योंकि यदि तुमने अपराध करके घूसे खाया और धीरज धरा तो उसमें क्या बड़ाई की बात है। अगर हमने अपराध किया है, गलती किया है, कोई चोरी चकारी कर ली है, किसी कोई छेड़खानी कर लिया है, कोई गलत काम कर डाला और लोग हमारी पिटाई कर रहे हैं, पुलिस हमारे हमें पीट रही है और हम धीरज से आराम से पिट रहे हैं, तो इसमें बड़ाई की बात थोड़ी है। हमने गलत किया है तो हम पिटेंगे ही। और लिखा है, पर यदि भला काम करके दुख उठाते और धीरज धरते हो तो ये परमेश्वर को भाता है। भला काम करके हम अगर दुख उठा रहे हैं, लोग हमें बुरा भला कह रहे हैं, हमें पिटाई कर रहे हैं हमारी, तो ये परमेश्वर को भाता है। इक्कीस आयत में लिखा है, और तुम इसी के लिए बुलाए भी गए हो क्योंकि मसीह भी तुम्हारे लिए दुख उठाकर तुम्हें एक आदर्श दे गया है कि तुम उस, तुम भी उसके चिन्ह पर चलो। यीशु मसीह हमें एक आदर्श, एक एग्जाम्पल देकर गए हैं ताकि हम उसके पद चिन्हों पर चलें, जैसा यीशु मसीह ने किया था वैसा ही हम भी करें। बाईस पद में लिखा, ना तो उसने पाप किया, पहली बात, और ना उसके मुंह से छल की कोई बात निकली, दूसरी बात। तीसरी बात देखिए क्या लिखा है, और वो गाली सुनकर गाली नहीं देता था। यीशु मसीह ने इसका मतलब गालियां सुनी हैं, लेकिन पलटवार किसी के ऊपर नहीं किया, रिप्लाई किसी को नहीं किया, किसी को नहीं कहा कि ऐसा हो तेरा भी ऐसा हो। यीशु मसीह शांत रहे। लोग उनके गाल पर थप्पड़ मार रहे हैं, लोग उनके मुंह पर थूक रहे हैं, लोग थप्पड़ मारकर कह रहे हैं कि बता अगर तू भविष्यवक्ता है तो किसने तुझे मारा है। यीशु मसीह कोई जवाब नहीं देते।
लोग उन्हें गालियां दे रहे हैं। यीशु मसीह क्रूस पर लटके हैं और कहते हैं कि हे पिता, इन्हें क्षमा कर, क्योंकि ये जानते नहीं कि ये क्या करते हैं। Praise the Lord. यही स्वभाव मेरा और आपका होना चाहिए, क्योंकि फिलिप्पियों की पत्री दो अध्याय के पाँच पद में संत पौलुस ने लिखा है कि जैसा यीशु मसीह का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा भी हो। हम गाली सुनकर किसी को भी गाली ना दे, बल्कि इसके विपरीत हम आशीष दें, कहें गॉड ब्लेस you. यहाँ पर लिखा है, वह गाली सुनकर गाली नहीं देता था और दुख उठाकर किसी को भी धमकी नहीं देता था, पर अपने आप को सच्चे न्याय के हाथ में सौंप देता था। सच्चा न्याय कौन है? परमेश्वर। अपने आप को परमेश्वर के हाथ में सौंप दें। यदि कोई आपको गाली दे रहा है तो यहाँ से सुनिए, यहाँ से निकाल दीजिए। भड़क मत जाइए, इरिटेट मत हो जाइए, क्रोध में मत आ जाइए, क्योंकि ये शैतान का काम है कि वो आपको क्रोध दिलाए और आप गुस्से में आकर किसी को गाली दें, किसी को अपशब्द कहें, किसी को शराब दें, किसी को बुरा भला कहें, आप लड़ाई झगड़ा करें। और यही चाहता है शैतान कि आप आत्मिकता से घटते चले जाएं और परमेश्वर से दूर हो जाएं। तो सतर्क हो जाइए। ये शैतान की बहुत बारीक चाल है कि वो सामने खड़े होकर हमें इरिटेट करता है ताकि हम क्रोध में आकर किसी को भी गालियां देना शुरू कर दें। शैतान की इस चाल को समझिए दोस्तों और गाली देना छोड़ दीजिए, क्योंकि हमने अपने पुराने मनुष्यत्व को उसके कामों समेत उतार डाला है। गाली देना पुराने मनुष्यत्व का एक काम है। Praise the Lord. आइए अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, दो पद मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि जो गाली देने वाले हैं उनका हश्र क्या होगा, उनको दंड क्या मिलेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा पहला कुरिन्थियों पाँच अध्याय और उसके ग्यारह पद में क्या लिखा है, ध्यान से सुनिएगा। पहला कुरिन्थियों पाँच अध्याय और उसका ग्यारह पद लिखा है, मेरा कहना यह है कि यदि कोई भाई कहलाकर व्यभिचारी या लोभी या मूर्ति पूजक या गाली देने वाला या पियक्कड़ या अंधेर करने वाला हो तो उसकी संगति मत करना, वरन ऐसे मनुष्य के साथ खाना भी नहीं खाना। गाली देने वाले के लिए लिखा है, साफ लिखा है यहाँ पर संत पौलुस ने। मेरा कहना यह है कि यदि कोई भाई कहलाकर व्यभिचारी या लोभी, यानी कि विश्वास में आने के बाद भी, भाई कहलाने का मतलब है विश्वास में आने के बाद भी यदि कोई भाई कहलाकर व्यभिचारी या लोभी या मूर्ति पूजक या गाली देने वाला या पियक्कड़ या अंधेर करने वाला हो तो उसकी संगति मत करना, उससे दूर हो जाना है, परे हट जाना। क्यों? क्योंकि बाइबल कहती है कि बुरी संगति अच्छे चरित्र को बिगाड़ देती है। तो अगर आप गाली देने वाले के साथ आप खड़े रहेंगे, उसके साथ समय बिताएंगे, तो एक दिन आप भी गाली देना सीख जाएंगे, अगर आपको नहीं आती है तो। तो यहाँ पर साफ लिखा है कि ऐसे लोगों की संगति मत करना, वरन ऐसे मनुष्य के साथ खाना भी नहीं खाना है।
दूर ही रहना है, क्योंकि वो उसकी जो आदत है वो हमें एक दिन पड़ जाएगी और हम भी एक दिन गाली देना शुरू कर देंगे। आइए अंत में देखेंगे कि इसका जो दंड है वो क्या है। पहला कुरिन्थियों छः अध्याय और दस पद में संत पौलुस ने बताया है। यहाँ लिखा है, न चोर, न लोभी, न पियक्कड़, न गाली देने वाले, न अंधेर करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस होंगे। गाली देने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस नहीं होंगे, चाहे वो छोटी सी गाली हो, चाहे वो बड़ी सी गाली हो। गाली गाली होती है, जैसे जहर ज़रा सा बहुत होता है, वैसे एक गाली भी हमारे जीवन को तहस नहस कर सकती है, हमें स्वर्ग जाने से रोक सकती है, हमें परमेश्वर के राज्य का वारिस होने से रोक सकती है और रोक भी देती है अगर हम गाली देने वाले हैं तो। दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये जो शिक्षा है आज की, ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम गाली देना छोड़ें, गाली को तौबा करें, परमेश्वर से कहें, प्रभु मैं तुझसे विनती करता हूँ, मैं तुझसे विनती करती हूँ कि मेरे, मेरी ज़ुबान को अपने कब्ज़े में रख, ताकि मेरे मुंह से कोई अपशब्द ना, ना, ना निकले, ना मैं किसी को गाली दूँ, ना मैं किसी को श्राप दूँ, ना मैं किसी को बुरा भला कहूँ। मेरी रक्षा कर, मेरे होठों की रक्षा कर प्रभु, और मुझ मेरे होठों को नया बना, ताकि मैं ते अपने होठों से धन्यवाद का बलिदान चढ़ा सकूं और तेरी महिमा कर सकूं। यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। ये छोटी सी प्रार्थना कीजिए और प्रतिदिन कीजिए, और ये आदत एक दिन छूट जाएगी। एक वचन मेरे को और याद आ रहा है, उसे पढ़कर मैं समाप्त करूंगा। पहला पतरस तीन अध्याय और उसका दस पद। क्योंकि जो कोई जीवन की इच्छा रखता है और अच्छे दिन देखना चाहता है, वे अपनी जीभ को बुराई से और अपने होठों को छल की बात करने से रोके रहे। अच्छे दिन देखने हैं तो हमें अपने होठों पर कंट्रोल करना पड़ेगा। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि कोई नई बात आज आपने सीखी है तो उसे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपने कुछ नया सीखा है। इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें और गाली देने से परहेज करें। Praise the Lord. True Pulse में आज का सवाल है कि यीशु मसीह की वंशावली में एक स्त्री है जो वैश्या है, उसका नाम क्या है और ये वचन कहाँ लिखा है? डिस्क्रिप्शन में जाइए और लिंक को क्लिक करके जान लीजिए कि वो कौन है। मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए, जिद है सच को फैलाने की। गुजारिश करता हूँ आपसे, यदि अभी तक आपने मेरे इन दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और नया वीडियो बिना व्यवधान के आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए। Praise the Lord. परमेश्वर आप सबको आशीष दे। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए। और यदि कोई गाली देने वाला आपके संपर्क में है तो उसे समझाइए और उसे बताइए कि ऐसे लोग परमेश्वर के राज्य के वारिस नहीं होंगे। Praise the Lord.